Hello friends, welcome to my channel genius mind. और आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे छोटा सा Water Pump। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक ढक्कन लेना है और उसके बीचों बीच एक डॉट लगा लेना है, होल कर लेना है बीचों बीच। तो सोल्डरिंग आयरन की मदद से मैं इसमें होल कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, आपको इस बात का ध्यान रखना है, जो आप होल करोगे वो इस साइज़ का होना चाहिए ताकि हम आपकी जो dc motor आप लगाएंगे उसका बेयरिंग इसमें अच्छी तरह से फंस जाए, इसमें अच्छी तरह से अटैच हो जाए। अब जो इसमें एक्स्ट्रा पार्ट्स निकले हैं, गंदगी निकली है, उसको मैं कटर की मदद से अच्छी तरह से फिनिशिंग दे दूंगा, अच्छी तरह से साफ़ कर दूंगा ताकि मोटर को चिपकाने में कोई दिक्कत ना आए। अब आपको एक छोटी सी dc motor लेनी है, ये आपको सीडी डीवीडी की रिपेयरिंग से मिल जाएगी। तो आप फ्रेंड्स, आपने देखी होगी ऐसी मोटर। तो मैं अब इस कैप के ऊपर इस मोटर को चिपका दूंगा फेविक्विक की मदद से। आप ग्लू गन का यूज़ मत करिएगा क्योंकि वो टूट जाएगी। ये इसको, इस मोटर को चिपकाने के लिए आप सिर्फ और सिर्फ फेविक्विक का यूज़ कीजिएगा। अब हमने इसके अंदर एक प्रोपेलर लगाना है, उसे बनाने के लिए इसका रेडियस को मैं नाप लूँगा अच्छी तरह से। और मैंने एक पीवीसी पाइप को फ्लैट किया है गैस के ऊपर, तो इसमें एक राउंड शेप का पीस कट करूँगा इस साइज़ का। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कंपास की मदद से मैं इसमें शेप, राउंड शेप बना लिया है और इसको सीजर की मदद से कट कर दूंगा। बहुत आसानी से कट हो जाता है फ्रेंड्स, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप इसे कैंची से, कटर से भी कट कर सकते हैं, आपकी अपनी चॉइस है। तो मैं अब इसे कट कर रहा हूँ। दोस्तों, बिल्कुल राउंड शेप में कट करना है, बिल्कुल इस टाइप का कट करना है ताकि ये प्रोपेलर घूमते वक्त आपके ढक्कन के अंदर कहीं फंसे ना। अगर ये फंसेगा फिर आपकी मोटर भी ख़राब हो सकती है और Water Pump तो चलेगा ही नहीं फिर। तो आप फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा। अब हम इसके बीच में एक छोटा सा होल करेंगे ताकि ये हमारी मोटर की शाफ्ट के ऊपर अटैच हो जाए, उसमें अच्छी तरह से फंस जाए। तो अब हम इसके ऊपर दो लाइनें बनाएंगे, सीधी प्लस बनाएंगे इसके ऊपर एक, आपको स्क्रीन पे पता चल ही जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने इसके ऊपर एक प्लस टाइप का बना लिया है। अब मैंने पीवीसी पाइप से छोटे-छोटे टुकड़े काट लिए हैं इस टाइप के, और इसे मैं जो हमारा पीस कट किया था राउंड शेप में उसके ऊपर लगा दूंगा, प्रोपेलर बना दूंगा। आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो आप इस तरह बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैंने ये पंप की वीडियो इसलिए डाली है क्योंकि थोड़े दिनों में मैं एक वाटर कूलर बनाने जा रहा हूँ और उसमें Water Pump का यूज़ होगा। तो मैंने आ, मैंने सोचा कि आपको पहले Water Pump की एक अल-, अलग से वीडियो डाल दूं ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, आप Water Pump उसमें लगा सको पानी फेंकने के लिए अच्छी तरह से कूलर में, ताकि कूलर ठंडी हवा दे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने प्रोपेलर बना लिया है। इसके ऊपर जो मैंने प्लास्टिक के छोटे छोटे पीसेस लगाए हैं वो आपको इस टाइप से लगाने हैं जिस टाइप से मैं ल, मैंने लगाए हैं। अगर आप उल्टे सीधे लगा दोगे ये अच्छी तरह से वर्क नहीं करेगा, पानी अच्छी तरह से बाहर नहीं निकालेगा। इस टाइप से प्लस की शेप में ही आपको इसके ऊपर प्रोपेलर लगाने। मजबूत करने के लिए इसके ऊपर मैं छोटा सा पीवीसी का पीस लगा दूंगा, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, और फेविक्विक की मदद से उसे चिपका दूंगा। तो हमारा प्रोपेलर रेडी हो चुका है। अब हम इसे अपनी मोटर के शाफ्ट के ऊपर लगा देंगे। जो इसमें होल किया था उसको शाफ्ट में फंसा देंगे और ये पंखे की तरह बन जाएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इस टाइप से इसे लगा लिया है। अब जो हमारा ढक्कन है उसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे कट कर देंगे, क्योंकि ये हमारे प्रेशर को, जिसके अंदर प्रेशर होगा उसे डिक्रीज़ कर देगा। इस प्रेशर इंक्रीज़ करने के लिए जो इसके ऊपर एक्स्ट्रा पार्ट है उसे कट कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने कट कर लिया है। अब इसे ऊपर से बंद करने के लिए एक और छोटा सा पीवीसी का एक छोटा सा पीस कट करना होगा राउंड शेप में इसके ऊपर की तरफ लगाने के लिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने छोटा सा पीवीसी का पीस कट कर लिया है और इसमें मैं एक होल कर दूंगा ताकि हमारा जो वाटर है वो इसके अंदर जाए। यहाँ से ये वाटर इसके अंदर जाएगा, तो इसके लिए मैंने होल कर लिया है बड़ा सा। आप छोटे छोटे पाँच छः होल भी कर सकते हो, लेकिन मैंने एक ही बड़ा होल कर लिया है। अब मैं इसे फेविक्विक की मदद से चिपका दूंगा। फ्रेंड्स आपको एक बात का ध्यान रखना है, कहीं से भी थोड़ी सी भी लीकेज नहीं होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इसे फेविक्विक की मदद से अच्छी तरह से फिक्स कर लिया है। अब मैं इसके पानी बाहर निकालने के लिए एक छोटा सा होल करूंगा, जहां से हमारा जो वाटर है वो बाहर निकलेगा। वाटर आउटलेट के लिए एक होल करूंगा और इसके ऊपर मैं एक छोटा सा पाइप लगा दूंगा। आप कोई सा भी पाइप लगा सकते हो, अगर आपके पास कोई पाइप हो तो आप वो भी लगा सकते हो, नहीं तो मैं एक पेन का कैप कट कर लूँगा ऊपर से और उसको यहाँ पे लगा दूंगा। आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा। दोस्तों अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, अगर आपने कुछ पूछना है तो। अब हमें लीकेज को, इसमें जो थोड़ी बहुत ही लीकेज है अभी उसे बंद करना है। उसे बंद करने के लिए मैं फेविटाइट का यूज़ कर, कर रहा हूँ। ये आपको मार्केट से मिल जाएगी दस बीस रुपए की। तो दोनों सोल्यूशन को मिक्स करके हम इसके ऊपर लगा देंगे ताकि जो लीकेज है अच्छी तरह से बंद हो जाए। ये लीकेज को भी रोकेगी और हमारी इस Water Pump को मजबूत बना देगी। अब हमें इसे वाटरप्रूफ बनाना है, क्योंकि हमने इसे कूलर के बीच में रखकर पानी के अंदर रखना है ताकि ये पानी को ऊपर फेंके। तो पा, इस पानी से ये मोटर तो ख़राब हो जाएगी, तो उसे वाटरप्रूफ बनाने के लिए मैं पीवीसी पाइप का छोटा सा पीस उस मोटर के ऊपर लगा दूंगा इस टाइप से। तो आप इसके ऊपर भी फेविटाइट लगा सकते हो, लेकिन मैंने पहले ही लगा दी है। अब हमने एक और छोटा सा जो पीस कट करना है और उसके ऊपर लगा देना है। जो हमने पीवीसी पाइप लगाया था उसको बंद कर देना है दोनों तरफ से। तो उसमें मैंने होल करके वायर को निकाल लिया है और इस पीस को इस पीवीसी पाइप के ऊपर अच्छी तरह से फिक्स कर देंगे। यहाँ से भी थोड़ी सी भी लीकेज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से पानी अंदर जा सकता है और मोटर ख़राब हो सकती है, आपकी सारी मेहनत ख़राब हो सकती है। अब बन चुका है, आप इस पर पेंट कर सकते हो ताकि ये अच्छा दिखे। अब मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाता हूँ।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। मैं आपको इस पानी में टेस्ट करके दिखाता हूँ। मैंने एक बाउल लिया है और उसमें पानी डाल दिया है। अब मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसका कितना ज़्यादा प्रेशर है। इसकी जो आगे वाली नोज़ल है वो थोड़ी बड़ी है, अगर वो छोटी हो जाए, आप इसको छोटे ही लगा दो तो ये उसका प्रेशर और भी ज़्यादा बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको एक बार और टेस्ट करके दिखा देता हूँ। पानी ज़्यादा खाली हो गया था, बार बार भरना पड़ रहा है। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। जय हिंद।